हिंडनबर्ग की रिपोर्ट मैं मानता हूं कोई सहयोग नहीं है, पर प्रयोग है। देश की अर्थतंत्र में अराजकता फैलाने का ये एक प्रयोग है और पूरे देश की जनता देख रही है। देखिए, जिस प्रकार से उनकी एक मॉडस ऑपरेंडी रही कि हर सैटरडे को रिपोर्ट रिलीज करो, संडे हो हल्ला मचे और मंडे मार्केट डाउन आए। आज देश की जनता को और इन्वेस्टर को मैं धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने इस जो एजेंडा को आज पर्दाफाश किया, जो मार्केट ने रिएक्शन दिया है, वो इस बात का सबूत है कि देश की जनता ये षड्यंत्र को समझ चुकी है। मुझे लगता है कहीं ना कहीं जो विपक्षी गठबंधन है, हिंडनबर्ग को आधिकारिक रूप से इंडी गठबंधन ज्वाइन कर लेना चाहिए, क्योंकि उसको आउटसोर्स किया है कि कैसे देश में आर्थिक अराजकता फैलाई जाए और उसी का एक सबूत देश के सामने है। हर बार आप रिपोर्ट लेके आएंगे, हर बार स्टॉक मार्केट डाउन होगा, देश की जनता भी समझ रही है। मुझे लगता है कि इंडी गठबंधन और विपक्षी नेता ये चीज़ हजम नहीं कर पा रहे हैं कि देश के इन्वेस्टर की संपत्ति पाँच गुना बढ़ी है और सेंसेक्स तीन गुना बढ़ा है लास्ट दस साल में। एक एक अभूतपूर्व तरीके से ये सरकार ने जो कार्य किया है उसका जो सबूत है वो स्टॉक मार्केट के परफॉर्मेंस में आर्थिक ग्रोथ आठ टका है और स्टॉक मार्केट आगे बढ़ रहा है। ये नई बात हजम हो रही है और इसीलिए हिंडनबर्ग जैसे लोगों को लाकर कहीं ना कहीं आर्थिक अराजकता फैलाने का इनका प्रयास है, जिसको आज देश की जनता ने विफल कर दिया है। देखिए, कोई भी इन्वेस्टर होता है, वो राहुल गांधी जी हो या कोई भी हो, अगर उसके पैसे डबल होते हैं तो उनको दे, दे, देश की सरकार का शुक्रिया अदा करना चाहिए। ये तो पॉजिटिव चीज़ है। मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि आप जो सरकार एक काम कर रही है, एक आर्थिक पैमाने पे जो आपका जो परफॉर्मेंस होता है उसका रिजल्ट क्या है कि जो आप स्टॉक एक्सचेंज कहाँ पे जा रहा है, सेंसेक्स कहाँ पे जा रहा है, वही चीज़ आप दिखा रहा है। कब तक आप हिंडनबर्ग जैसे लोगों के सहारे, ये शॉर्ट सेलर है, वो लोग ये जो काम कर रहे हैं वो पैसे के लिए कर रहे हैं, ये देश की जनता ये चीज़ समझ चुकी है और इसीलिए झांसे में नहीं आ रही। पर मुझे लगता है कहीं ना कहीं इंडी गठबंधन के पास मुद्दों का अकाल है और इसीलिए आपने देखा होगा कि जिस प्रकार से हमारे उपराष्ट्रपति जी का अपमान किया गया, ऐसे मुद्दे चल रहे हैं जो उनके पास मुद्दे है ही नहीं। कहीं ना कहीं जो इंडी गठबंधन के नेता जो बंगाल में हो रहा है उसके नाम पे राजकीय अराजकता फैलाने का यहाँ पे षड्यंत्र देश में कर रहे हैं और आज हिंडनबर्ग जैसे लोगों के सहारे आर्थिक अराजकता का षड्यंत्र कर रहे हैं। देश की जनता ये समझ रही है कि कहीं ना कहीं इंडी इंडी गठबंधन आज भी अपनी जो हार पचा नहीं पाई है और कहीं छटपटाहट है कि कैसे भी हम सरकार में आए। देश की जनता समझदार है, वो राजकीय अराजकता की बात हो या आर्थिक अराजकता की बात हो, दोनों को विफल कर देगी।